हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal Test Paper 12 को सॉल्व करेंगे। बच्चों, क्लास 8 के जितने भी हमने चैप्टर्स की वीडियो बनाई है ना, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। बच्चों, अब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जो Part A है, Part A का Question 1 है, 350 boxes can be placed in 25 cartons, how many boxes can be placed in 16 cartons. बच्चों, अगर आपने एक्सरसाइज 12A से लेकर 12C तक की वीडियोस अच्छी तरह से देखी हैं या उनको आपने अच्छी तरह से सॉल्व है तो आप टेस्ट पेपर को 12 को खुद भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। क्यों इससे क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा कि आपको कितना समझ आया, ठीक है। अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करती हूँ मैं। अब यहाँ पर क्या है, 350 बॉक्सेस हैं, वो 25 कार्टन्स में हैं। अब कहते हैं कि अगर 16 कार्टन्स हो गए तो उसमें कितने बॉक्सेस आएंगे। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, यहाँ पर 25 से कार्टन 16 कार्टन हो गए, तो यहाँ पर कम हो गए तो ऑब्वियसली बॉक्सेस भी कम हो जाएंगे। तो यहाँ पर डायरेक्ट इन्वर्शन इन, अ, डायरेक्ट, डायरेक्ट, अ, प्रोपोर्शन का फार्मूला लगेगा, ठीक है। तो करते हैं, अब यहाँ पर लिखेंगे लेट, अब क्या, how many boxes, X boxes can be placed. बच्चों जो डायरेक्ट वेरिएशन वाले क्वेश्चंस है ना, वो एक्सरसाइज 12A में है, 12B में, अ, इनवर्स प्रोपोर्शन वाले क्वेश्चंस हैं, और जो एक्सरसाइज 12C है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं। Let X boxes can be placed in 16 cartons, right. अब हम बॉक्स बनाते हैं। अब बच्चों यहाँ पर क्या लिखेंगे, नंबर ऑफ बॉक्सेस, यहाँ पर लिखेंगे नंबर ऑफ कार्टन्स, ठीक है। अब 350 बॉक्सेस हैं, 25 कार्टन है, तो यहाँ पर 16 कार्टन है और यहाँ पर हमने जो बॉक्सेस है उसको एक्स मान लिया। अब बच्चों इसको समझो, मैं आपको समझाती हूँ। अब यहाँ पर क्या है, 25 कार्टन्स थे तो 25 से हमारा जो कार्टन है डिक्रीज़ हुआ है, ठीक है, ये डिक्रीज़ हुए हैं ऑब्वियसली, तो हमारे बॉक्सेस भी डिक्रीज़ होंगे, ठीक है ना, क्योंकि अगर 25 कार्टन्स है तभी हम ज़्यादा बॉक्सेस उसमें, अ, प्लेस कर सकते हैं, ठीक है। अगर कम हो गए तो उसमें कम बॉक्सेस हम प्लेस करेंगे। तो यहाँ पर दोनों तरफ डिक्रीज़ हो रहा है, तो ये क्या है, it is the case of direct variation.
बच्चों जो Chapter 12 है बहुत ही इजी Chapter है, अगर आप इसको, अ, कर रहे हो तो इसके बस आप प्रैक्टिस करो, बहुत ही ईजी है, बहुत अच्छी तरह से समझ आ जाता है। तो बच्चों जब डायरेक्ट वेरिएशन होते हैं तो हम क्या कहते हैं, रेशियो की फॉर्म में लिखेंगे 350 upon 25 equal to X upon 16। अब हम क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, तो 350 मल्टीप्लाई 16 आ गया और 25 इंटू एक्स आ गया। अब बच्चों यहाँ पर ना मल्टीप्लाई नहीं करते, क्योंकि हम यहाँ पर हमें पता है कि एक्स की वैल्यू जो है डिनोमिनेटर में चल जाएगी, तो हमें काटना इजी हो जाएगा, ठीक है ना। X equal to 350 multiply 16 upon 25। अब ये किस पे कट जाएगा, 5 पे टेबल कट जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी, ज़ीरो, अगेन ये 5 पे टेबल कट जाएगा, फाइव वन ज़ा फाइव, रिमाइंडर टू, तो 14 आ गया। अब 14 को हमने 16 से मल्टीप्लाई करना है, तो 14 में 6 ऐड करें तो कितना हो जाएगा, 20, 0 टू हंड्रेड, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है। मैंने ये वैदिक मैथ वाला मेथड लगाया है, तो यहाँ पर हमारे कितने आ जाएंगे, two, two, two hundred twenty four boxes, ठीक है। तो ये एक्स की वैल्यू 224 बॉक्सेस आ गई, तो हम लिखेंगे so 224 boxes can be placed in 16 cartons, ठीक है। हमने कुछ नहीं किया, बस जो हमारे पास इक्वेशन हमने भी पूरे क्वेश्चन से देखी है, ठीक है। इस तरह से हमने Question 1 को सॉल्व करना है। अब हम करते हैं Question 2। Question 2 क्या है, the cost of 140 tennis ball is rupees 4900, find the cost of 2 dozen such ball. अब बच्चों यहाँ पर 2 डजन मतलब है, एक डजन में कितने होते हैं, 12 होते हैं ना, तो हमने 2 को 12 से मल्टीप्लाई तो 24 हो गया। अब ये 140 बॉल्स थी और ये 24 हो गया, इसलिए कंफ्यूज मत होना, ठीक है ना। डजन को हमने यहाँ पर 12 से 2 को 12 से मल्टीप्लाई कर देना है, एक डजन में 12 होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो टेनिस बॉल है कम होगी तो कॉस्ट भी क्या होगी, कम हो गई, तो ये भी क्या हमारा डायरेक्ट वेरिएशन का फार्मूला बन गया, बन गया। तो यहाँ पर लिखेंगे, अ, एक मिनट, थोड़ा सा नज़र ही नहीं आ रहा, हाँ, let the cost of, let the cost, let the cost of two dozen, two dozen क्या है, 2 dozen balls equal to X कर लिया मैंने, ठीक है ना, रुपीस एक्स कर दिया, ठीक है। इस तरह से लिख दे, वैसे यहाँ पर लिख दें लेट एक्स कॉस्ट ऑफ, मैंने यहाँ पर लिख दिया less the cost of 2 dozen balls. अब हम किसी भी तरह लिख सकते हैं, ठीक है, जिस तरह आपको क्वेश्चन में ही सब कुछ है, कोई मुश्किल नहीं है, आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको अच्छी तरह से आ जाएंगे, ठीक है। अब मैसेज करके बताओ कि आपको म-, मैं जो पढ़ा रही हूँ आपको समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। इससे मुझे पता चलता है कि आ, आपको समझ आ रहा है, तो फिर मैं अगर नहीं समझ आ रहा है तो अब मैं नेक्स्ट जो, अ, चैप्टर्स बनाऊंगी उनको और इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगी। अब यहाँ पर क्या था बच्चों, अ, तो, अ, यहाँ पर लिखेंगे हम number of tennis ball, टेनिस बॉल, ठीक है, और यहाँ पर लिखेंगे कॉस्ट, कॉस्ट क्या है रुपीस में, ठीक है। अब क्या था 140 टेनिस बॉल, 140 टेनिस बॉल और कॉस्ट कितनी थी 4900। अब यहाँ पर क्या कॉस्ट होगी 2 डज़न। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, कॉस्ट मतलब कि यहाँ पर बॉल्स कितनी है 2 डज़न, 2 डज़न, तो वन यहाँ पर क्या करेंगे 2 मल्टीप्लाई 12 कितना हो जाएगा 24। यहाँ पर लिखेंगे, अ, 1 डज़न इक्वल टू 12, राइट। इस तरह से हमने लिख देना है, नहीं भी लिखो तभी ठीक है, वैसे इस तरह से हम लिख सकते हैं। अब यहाँ पर क्या हो गया 24 बॉल्स हो गई। अब हमने प्राइस को हमने क्या मान लिया एक्स हो गया। अब बच्चे देखो प्राइस यहाँ पर क्या है, अ, बॉल्स क्या है 140 से कम हुई हैं, ठीक है, तो ऑब्वियसली प्राइस भी हमारा कम होगा। तो यहाँ पर कौन, कौन सा केस है ये, it is the case of direct variation, variation, proportion भी लिख सकते हो ना, it is the case of, it is the direct proportion लिखो तब भी ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। अब हम लिखेंगे 140 अपॉन 4900 इक्वल टू 24 अपॉन एक्स। अब क्रॉस मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर 140 को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, 24 को 4900 से करेंगे। अब एक्स की वैल्यू निकालनी है तो 24 मल्टीप्लाई 4900, यहाँ पर अपॉन में 140 आ गया, 0 से 0 कट गया, 7 के टेबल में कट रहे, आराम से काट दो, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, ज़ीरो। अब फिर ये 2 के टेबल में कट जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फाइव ज़ा टेन। अब 24 को 35 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ज़ीरो टू कैरी, फाइव टू ज़ा टेन प्लस टू ट्वेल्व, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, टू वन कैरी, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस वन सेवन, तो कितना हो गया 840। तो हमारे कॉस्ट क्या हो जाएगी 24 बॉल्स की 840। तो यहाँ पर लिखेंगे इक्वल टू टू हंड्रेड फोर्टी, एट हंड्रेड फोर्टी, तो x equal to rupees eight hundred forty. तो लिखेंगे so the cost of 2 dozen balls is rupees 840। ठीक है बच्चों, आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। अब हम करते हैं Question 3। The railway fare for 61 kilometre is rupees 183, find the fare of 53 kilometre. अब बच्चों यहाँ पर क्या है, जो, अ, डिस्टेंस है वो कम हो गया, ठीक है, तो ऑब्वियसली प्राइस भी हमारा कम होगा, तो यहाँ पर डायरेक्ट वेरिएशन का ही फार्मूला लगेगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे let fare for 53 kilometre equal to rupees x, ठीक है। ये हमने बनाया बॉक्स, अब यहाँ पर लिखेंगे हम डिस्टेंस ऑफ ट्रेन, डिस्टेंस, हाँ डिस्टेंस भी लिख सकते हैं, डिस्टेंस बाय ट्रेन कितना आ जाएगा, किसमें है, इन किलोमीटर, और यहाँ पर आ जाएगा फेयर इन रुपीस। ठीक है, तो 61 किलोमीटर था, ये ज़्यादा टाइट हो गया, तो 183 प्राइस था। ठीक है बच्चों, समझ आ रहा है आपको, ज़्यादा ही छोटा बॉक्स बना दिया मैंने। और उसमें 53 किलोमीटर हो गया तो फेयर क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। ठीक है, तो अब बच्चों यहाँ पर क्या है, डिस्टेंस है कम हो रहा है तो फेयर भी हमारा कम होगा। तो क्या है, it is the case of direct proportion. बच्चों अगर आपने एक्सरसाइज ट्वेल्व ए और ट्वेल्व बी कोई वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, आप वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, बहुत इजी एक्सरसाइज है। अब डायरेक्ट प्रोपोर्शन में क्या पता है, इसमें रेशियो की फॉर्म में लिखेंगे 183 equal to 53 upon x, cross multiply करेंगे, 61 को एक्स से किया, 53 मल्टीप्लाई 183। ठीक है, एक्स की वैल्यू निकालेंगे 53 मल्टीप्लाई 183 अपॉन यहाँ पर क्या आ जाएगा, 61 आ जाएगा। ठीक है, अब आ, किस पे कटेगा ये, हाँ, बच्चों सिक्सटी वन थ्री ज़ा, सिक्सटी वन को आप थ्री से मल्टीप्लाई करोगे, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, तो हमारे पास ये वन हंड्रेड एटी थ्री आएगा। तो फिफ्टी थ्री मल्टीप्लाई थ्री करें, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, रुपीज़ वन हंड्रेड फिफ्टी नाइन। तो यहाँ पर लिखेंगे so fare for fifty three kilometre is rupees one hundred fifty nine. ठीक है, कितने इजी क्वेश्चन है। अब हम करते हैं Question 4। Question 4 क्या है, 10 people can dig a trench in 6 days, how many people can dig it in 4 days. अब बच्चों 10 पीपल कोई ट्रेंच को डिग करते हैं वो 6 डेज में करते हैं। अगर हम डेज़ को कम कर देंगे तो हमें क्या कर देंगे, ज़्यादा लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। अब ये केस हो गया हमारा inverse proportion का, है ना। चलो क्वेश्चन करते हैं। पहले लिखेंगे let X people, let X people can dig a trench in कितना था, 4 डेज था, है ना, 4 डेज। अब हम बनाते हैं अपना बॉक्स, है ना इजी क्वेश्चंस, पहले लिख लेते हैं फिर बॉक्स छोटा हो जाता है हमारा ना। तो 10 people can dig in 6 days, तो यहाँ पर क्या है, नंबर ऑफ पीपल और time taken in days, number of people या नंबर ऑफ डेज भी लिख सकते हो, ठीक है ना, नंबर ऑफ डेज।
तो ये सिक्स, एक मिनट, टेन पीपल है, टेन पीपल सिक्स डेज। अब फोर डेज दिया हुआ है और पीपल हमने फाइंड आउट करना है। हाँ जी, ठीक है। अब हमने यहाँ पर एक्स माना। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, टेन पीपल सिक्स डेज में करते हैं। अब यहाँ पर डेज क्या है, कम हो रहे हैं, डेज हमारे क्या है, डिक्रीज़ हो रहे हैं। तो ऑब्वियसली हमारे पास अब मैन क्या हो जाएंगे, इंक्रीज़ हो जाएंगे, क्योंकि कम टाइम में करना है तो हमें ज़्यादा मैन की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, ठीक है, ज़्यादा पीपल की रिक्वायरमेंट करेगी। तो यहाँ पर लिखेंगे it is the case of inverse variation, ठीक है। अब इनवर्स वेरिएशन में क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, इक्वल टू फोर इंटू एक्स। अब एक्स की वैल्यू निकालते हैं, टेन इंटू सिक्स अपॉन फोर, किस में चल जाएगा, टू के टेबल में चल जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। तो फिफ्टीन पीपल की हमें ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो लिखेंगे so fifteen people can dig a trench in four days, right बच्चों। अब हम करते हैं क्वेश्चन फिफ्थ। क्वेश्चन फिफ्थ क्या है, thirty man can finish a piece of work in twenty eight days, how many days will be taken by twenty man to finish it. अब मैन क्या है, कम हो गए हैं, तो ऑब्वियसली हमारे जो डेज हैं वो भी ज़्यादा होंगे। तो ये भी बच्चों कौन सा केस है, ये भी इन्वर्स वेरिएशन का ही केस है। चलो मैं आपको समझाती हूँ। पहले हम लिखेंगे let x days will be taken by twenty man to finish the piece of work, ठीक है। लेट एक्स मैन, ठीक है, हाउ मैनी की जगह मैंने एक्स लिख दिया, एक्स डेज, एक्स डेज है, sorry x days, x days will be, uh, will be taken by, taken by twenty one man, ठीक है। पूरा आप बुक में से लिखो, कोई ज़रूरत नहीं है, to finish a work, finish a work, ठीक है। अब हम बॉक्स बना देते हैं। अब यहाँ पर लिखो नंबर ऑफ मैन और टाइम टेकन, टाइम टेकन किस में ले रहे हैं, डेज में। अब नंबर ऑफ डेज भी लिख सकते हैं, ठीक है। मैं इसलिए आपको सारे, हमारे पास कई ऑप्शंस होते हैं लिखने की। तो क्या था, थर्टी मैन ट्वेंटी एट डेज ले गए, थर्टी मैन ट्वेंटी एट डेज, ठीक है। अब ट्वेंटी मैन कितना लेंगे, अब बच्चों यहाँ पर क्या है, थर्टी से मैन डिक्रीज़ हुए और ऑब्वियसली अब वो जो टाइम है ज़्यादा लगे इंक्रीज़ हुए, तो ये क्या हो जाएगा, ये लिखने की जरूरत नहीं है, ये मैं आपको समझाने के लिए लिखती हूँ, ठीक है। It is the case of inverse variation, आई होप बच्चों मेरी राइटिंग आपको समझ आ रही है ना। मैसेज करके बताओ कि आपको राइटिंग समझ आ रही है या नहीं आ रही है, ठीक है। अब एक्स आ गया यहाँ पर, 30 मल्टीप्लाई 28, 21 मल्टीप्लाई एक्स। अब एक्स की वैल्यू निकालनी है, 30 मल्टीप्लाई 28 अपॉन 21, 7 के टेबल में कट रहा है सीधा, ठीक है। सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, थ्री टेन ज़ा थर्टी, तो कितना आएगा, 10 को 4 से मल्टीप्लाई किया 40 आ जाएगा। तो 40 डेज़ लगेंगे अगर मैन हमने इंक्रीज़ कर दिए, तो हमारा टाइम ज़्यादा लग रहा है। तो यहाँ पर लिखेंगे सो 40 डेज़, आगे बस यही यहाँ से लिख देना है, ठीक है, will be taken by 21 man to finish work. ठीक है बच्चों, आई होप आपको ये क्वेश्चन भी अच्छी तरह से समझ आ गया होगा।
बच्चों अब Part A का Question 6 करेंगे। Question 6 है, a garrison of 200 men had provision for 45 days. ठीक है, 200 मैन के लिए जो फूड का प्रोविजन था वो 45 डेज के लिए था। After 15 days 40 more men join the garrison. अब स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या दिया गया है, देखो यहाँ पर आफ्टर 15 डेज आ गया, ठीक है ना। तो जो हमारे पास 45 डेज का जो प्रोविजन था वो हमने क्या किया कि 15 डेज तो हमने यूज कर लिया। 15 डेज के बाद 40 more man join the garrison, तो जो हमारे पास प्रोविजन रह गया वो कितने डेज का रह गया, 45 माइनस 15 30 डेज का रह गया, ठीक है। तो पहले हम इसको सॉल्व करते हैं बच्चों। यहाँ पर हम लिखेंगे, पहले हम इसको लिखेंगे कि 200 man had provision for 45 days, 200 man had provision for 45 days, right. अब after 15 days, after 15 days, after 15 days 200, 200 man has provision for, तो अब कितने, अ, डेज के लिए रह जाएगा, 45 माइनस 15 30 डेज के लिए, ठीक है, क्योंकि 15 डेज तो वो यूज कर चुके हैं ना। जो, अ, 45 डेज का जो हमारे पास प्रोविजन था 200 मैन का, वो क्या है, 15 डेज तक, अ, यूज कर चुके हैं, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर कितने दिन, दिन का लेंगे, 30 डेज का, क्योंकि to, uh, after 15 days 40 man arrived, ठीक है ना, 40 मैन मोर ज्वाइन, ठीक है ना, 40 मोर मैन ज्वाइन, ठीक है। तो यहाँ पर बॉक्स बनाते हैं, फिर मैं आपको बताती हूँ, एक बार दोबारा समझा दूंगी मैं आपको।
ठीक है, यहाँ पर है नंबर ऑफ मैन और यहाँ नंबर ऑफ डेज। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर क्या लिखा गया है कि यहाँ पर लिखा गया है कि a garrison of 200 men had provision for 45 days. ठीक है, आफ्टर 15 डेज, देखो बच्चों यहाँ पर जो है जो फूड है 15 डेज यूज हो चुका है। हमें जो 40 मोर पर्सन ज्वाइन हुए थे ना, वो हमारे पास आफ्टर 15 डेज के बाद का है, राइट। तो हम क्या करेंगे, जो 15 डेज 45 जो 200 मैन जो ज्वाइन यूज कर चुके हैं ना, हम उनका जो 15 डेज है माइनस कर देंगे 45 में से, तो कितना रह जाएगा 30 डेज का। ठीक है, तो 200 मैन का हम लेंगे 30 डेज, और जो फिर मोर मैन ज्वाइन किए हैं 240, तो कितने दिन चलेगा। जो हमारा फूड था फिर आफ्टर 15 डेज, क्योंकि 40 मोर मैन ज्वाइन ना, तो इसलिए तो जो हमारा फूड है तो उसको कितने का निकले, कितने दिन चलेगा, 30 डेज के लिए। तो, अ, जहाँ यहाँ पर क्या है, जो मैन हो गए हैं वो ज़्यादा हो गए हैं, तो फूड, फूड जो हमारा है वो क्या होगा, कम चलेगा। ठीक है ना, आई होप मैं आपको समझा पाई होंगी। और अब यहाँ पर लिखते हैं नंबर ऑफ मैन यहाँ पर है 200। अब हमने यहाँ पर क्या 30 डेज लेना है, 30 डेज लेना है, क्योंकि जो मैन जो ज्वाइन किए थे, मतलब कि आफ्टर 15 डेज यहाँ पर मैन कितने हो गए 240, हमने 240 मैन का निकालना है। ठीक है ना, तो जो 15 में यूज कर चुके हैं ना 200 मैन, वो हमने लेस करके 30 डेज निकाल दिया, राइट। अब हमने नंबर ऑफ डेज निकालना है कि जो फूड था, अब जो 30 डेज के लिए जो फूड था, अगर 240 मैन हो जाते हैं तो वो कितने दिन चलेगा। अब बच्चों यहाँ पर देखो मैन जो है इंक्रीज हो रहे हैं, मोर मैन, ठीक है, यहाँ पर ये मोर मैन, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, डेज क्या हो जाएगा, लेस डेज हो जाएगा। ठीक है, तो ये कौन सा केस हो गया, ये केस हो गया, it is the case of inverse variation, inverse variation, right बच्चों। अब यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, let the remaining food for X days, let the remaining food for X days. ठीक है बच्चों, अब हमने इसको एक्स मान लिया। ठीक है, अब ये इनवर्स वेरिएशन का केस है, तो क्या होगा यहाँ पर, अ, 200 मल्टीप्लाई 30 इक्वल टू 240 मल्टीप्लाई एक्स। अब हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो 200 मल्टीप्लाई 30 अपॉन में क्या चलेगा 240, 0 से 0 कर दिया, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, आगे किस पे कट जाएगा, 8 के टेबल में ही कट जाएगा, एट टू ज़ा सिक्सटीन, रिमाइंडर फोर, एट फाइव ज़ा फोर्टी, तो कितना आएगा 25 डेज। ठीक है, तो हम लिखेंगे so remaining food four last four for 25 days. ठीक है बच्चों, इस तरह से आपने ये क्वेश्चन को, Question 6 को सॉल्व करना है। ये Question 6 थोड़ा डिफरेंट था क्योंकि इन्होंने क्या किया, यहाँ पर 15 डेज दे, दे दिया। तो बच्चों इसलिए जब ऐसे कोई क्वेश्चन है तो कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि हमने जो मैन है 240 डेज है तो, तो आफ्टर 15 डेज ज्वाइन किया था, तो हमने जो 200 मैन ने 15 डेज यूज किया था वो हमने माइनस करके 30 डेज निकाल दिया। ठीक है, तो हमारे पास 30 डेज आ गए, आगे हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। स्टूडेंट्स आई होप आपको ये क्वेश्चन भी अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। बच्चों इस वीडियो में हम Part A को ही सॉल्व करेंगे। आई होप आपको ये Part A अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं। और बच्चों अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next, uh, video में हम पार्ट बी को सॉल्व करेंगे।